Hello, welcome to our channel unique online guru. जो हमारी सब्जेक्ट है Business Organisation, ये है BCA student के लिए। तो अब हम लोग Business Organisation पढ़ने जा रहे हैं और जो कि हमारी पहली चैप्टर, जो पहला चैप्टर है वो कौन है, nature and scope of business organisation. ये हमारी पहली चैप्टर है। बिजनेस के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, बिजनेस होती क्या है और तो और बिजनेस बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है। जब आप बिजनेस को समझने लगोगे तो आपको पता होगा हाँ बिजनेस कितना इंटरेस्टिंग है। तो सबसे पहले तो हम लोग जानेंगे वो इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट सब टॉपिक बिजनेस ये होता क्या है, what is business, ये पहले जानेंगे और बिजनेस कहाँ से आया है ये जानेंगे। आता है बिजनेस, बिजनेस वर्ड ही एक ऐसा एक वर्ड है, एक लैटिन वर्ड है जो आया है एक वर्ड से, कहाँ से, बिजनेस से। ये बिजनेस तो दिख ही रहा है और बिजनेस एक ऐसा वर्ड है जो हम लोग डेली लाइफ में बिजनेस बोलते हैं कि हाँ इस टाइम मैं बिजी हूँ, इस टाइम बिजी हूँ। तो बिजी का मतलब क्या होता है, एंगेज्ड, कि आप किसी काम में बिजी हो, किसी काम को कर रहे हो तो उसको आप लोग क्या बोलते हैं, बिजी बोलते हैं। तो ये जो बिजनेस का जो वर्ड आया वो आया है आपका बिजीनेस से, मतलब कि जो पर्सन अपने काम में बिजी रहते हैं। तो इसी से धीरे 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 डेवलप होकर एक वर्ड, एक सिंपली एक वर्ड बना बिजनेस, एक सिंपल एक वर्ड बन गया बिजनेस। तो इसी तरह अब हम लोग जानते हैं कि बिजनेस है क्या, बिजनेस की कैसे जाती है, ये सब आप लोग धीरे धीरे डिस्कस करते हैं। तो ये बिजनेस के बारे में तो हम लोग जान गए कि जो बिजनेस वर्ड है बिजनेस, वो एक लैटिन वर्ड है जो डेराइव्ड होकर बिजनेसनेस से बिजनेस बन गया, जिसे कि हम लोग जानने लगे कि इसे बिजनेस का एक और मीनिंग जैसे मैंने बोला कि एंगेज, किसी भी काम में जो हम लोग अपने काम को करने में व्यस्त रहते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एंगेज बोलते हैं। मतलब जो पर्सन अपने कामों में एंगेज रहते हैं उसको बिजनेस कहते हैं। क्योंकि आप जब बिजनेस पढ़ रहे हो तो बिजनेस का मीनिंग जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि बिजनेस होता क्या, क्योंकि कोई भी आपसे पूछ लेगा कि आप बिजनेस जब पढ़ रहे हो तो बिजनेस का मतलब क्या होता है। हर एक वर्ड का मीनिंग होता है, आपके नाम का भी मीनिंग होगा, मेरे नाम का भी मीनिंग होगा, तो हम लोग मीनिंग का मतलब जानते हैं। तो इसी तरह बिजनेस का भी मीनिंग जानना पड़ेगा कि बिजनेस वर्ड आया कहाँ से है। तो जैसे कि देखा जाए कि हम लोग बिजनेस का मीनिंग जान चुके हैं, तो अब धीरे धीरे करके हम लोग बिजनेस के बारे में पढ़ते हैं कि बिजनेस है क्या। देखिए अब पढ़ेंगे हम लोग बिजनेस के मीनिंग के बारे में कि बिजनेस है क्या।
बिजनेस तो सबसे पहली बात तो बिजनेस के बारे में मैं एक छोटी सी बात बताऊंगी कि बिजनेस जो हम लोग एक तरह से समझते हैं कि buying and selling, most of the लोग से पूछा जाएगा कि बिजनेस होता है क्या, वो क्या बोलेंगे, बाइंग एंड सेलिंग, मतलब जो खरीदते हैं जो बेचते हैं उन्हें बिजनेस कहते हैं। नहीं, बिजनेस का ये डेफिनेशन नहीं है। जैसे कि बिजनेस तो आप भी अभी तुरंत कर लीजिएगा, जैसे कि ये पेन है, ये पेन मैंने किसी को बेच दिया 5 रुपये में, उसने मुझे 5 रुपये दे दिया, तो आप बोलोगे कि उस डेफिनेशन के हिसाब से आप बोलोगे कि ये तो बिजनेस है, बट वो बिजनेस नहीं होता है। बिजनेस होता है कि जो आप हमेशा रेगुलरली अपना एक कंटिन्यूअस प्रोसेस में कर रहे हैं, हमेशा एक कंटिन्यूअस प्रोसेस में कर रहे हैं, और किस पर्पस के लिए कर रहे हैं, प्रॉफिट कमाने के लिए। अब जैसे कि ये पेन मैंने बेचा 5 रुपये में, तो क्या मुझे कुछ ज़्यादा अर्न हुआ? नहीं, मुझे 5 रुपये का 5 रुपये ही मिला, तो ये प्रॉफिट कहाँ से हुआ? बिजनेस बोलता है कि आप जब बिजनेस कर रहे हो या फिर आप बिजनेस के बारे में सोच रहे हो, तो आपका पहला उद्देश्य होना चाहिए कि क्या, प्रॉफिट कमाना, कि कैसे मुझे बिजनेस में प्रॉफिट कमाना है। अगर आपका उद्देश्य बिजनेस कमाना नहीं होगा, ठीक है, आपका बिजनेस मतलब कि बिजनेस के आप सोच रहे हो, बिजनेस के बारे में कोई पॉइंट ऑफ व्यू नहीं है, तो आपको प्रॉफिट के बारे में भी कुछ नहीं सोचना होगा कि प्रॉफिट होता क्या है। तो जब भी जो भी व्यक्ति बिजनेस के बारे में सोचते हैं कि मुझे बिजनेस खोलना है या फिर बिजनेस करना है, तो उनका बस एक ही उद्देश्य रहता है, वो रहता है प्रॉफिट, कि मुझे प्रॉफिट कमाना है। अब मैं अपने उस उद्देश्य से इसमें क्या हो कि बंडल ऑफ पेन खरीद कर लेकर आ गई। अब मेरा एक उद्देश्य बन गया है कि मुझे इन पेन को बेचकर प्रॉफिट कमाना है, मतलब कि मैं अगर 5 रुपये में लाई हूँ तो मुझे पर पेन पे 1-1 रुपये एक्स्ट्रा चाहिए, तभी मैं प्रॉफिट के उद्देश्य से बिजनेस कर रही हूँ। तो मैं बेचना शुरू कर दी। अब मैं बेचना तो ऐसा नहीं कि एक दिन बेची 2 दिन रोक दी, नहीं, अब मैं कंटिन्यूअस बेचूंगी तो मेरा एक्स्ट्रा इनकम जनरेट होगा। अगर मैंने 10 रुपये भी लगाया है पूरे पेन को बंडल खरीदने में, तो मुझे ये उद्देश्य है कि इतना मैं 10 बंडल खरीदा है, तो मतलब कि मेरा जो इनकम होना चाहिए वो कम से कम उसका डबल होना चाहिए। ये बिजनेसमैन की थिंकिंग रहती है ये करके। तो बिजनेस भी यही बोलता है, बिजनेस बोलता है क्या, चलिए आप बिजनेस के बारे में देखेंगे वो बिजनेस क्या बोल रहा है। बिजनेस बोलता है, यस, बिजनेस बोलता है क्या है, is define as, किसको डिफाइन करता है, इंस्टीट्यूशन को। मतलब कि आप बिजनेस खोलोगे तो कुछ ना कुछ तो आपका इंस्टीट्यूशन रहेगा। इंस्टीट्यूशनल ऑर्गेनाइज, इंस्टीट्यूशनल ऑर्गेनाइज का मतलब क्या होता है? इंस्टीट्यूशनल ऑर्गेनाइज का मतलब होता है कि आप जब भी आप अपने मतलब कि बिजनेस खोलिएगा, मतलब कि आप अपना एक बिजनेस के लिए एक कुछ तो ऑर्गेनाइज कीजिएगा कि मुझे एक्चुअली में खोलना क्या, मैंने दुकान अगर खोलनी है तो उस दुकान को ऑर्गेनाइज कीजिएगा एक अच्छे से फॉर्म में, एक अच्छी तरह से उसको इसका वेल फॉर्म दीजिएगा कि हाँ मैं इस जगह पर अपनी मार्केट या फिर अपनी स्टोर को खोल रहा हूँ। तो यही बिजनेस बोलता है कि the institution ठीक है, the institutional organise and operated, देखिए यहाँ पे लिखा है operated to provide a goods and service, मतलब कि जो हम लोग गुड्स और सर्विस को प्रोवाइड करते हैं, किसको प्रोवाइड करेंगे गुड्स और सर्विस? कस्टमर को। मतलब जो भी हम गुड्स या सर्विस को प्रोवाइड करते हैं सोसाइटी, सोसाइटी में कौन रहते हैं? कंज्यूमर रहते हैं। मतलब कौन? खरीदने वाले हम लोग। हम लोग कौन है? हम लोग कंज्यूमर है। हम लोग अपने आप को कंज्यूमर क्यों बोल रहे हैं? Because हम लोग जाते हैं दुकान सामान खरीदने के लिए। अगर हम लोग नहीं कंज्यूमर अपने आप को कंसिडर करेंगे तो हम लोग को बिजनेसमैन बनना पड़ेगा, हमें भी किसी चीज़ का व्यापार करना पड़ेगा। तो हम लोग क्या है? हम लोग कंज्यूमर है। तो यही सोसाइटी में हम लोग भी आते हैं, इसी सोसाइटी में। तो यही बोलता है कि जब आप एक इंस्टीट्यूशन ऑपरेट कीजिएगा, जब खोलिएगा, तो आप क्या प्रोवाइड कीजिएगा? गुड्स और सर्विस को प्रोवाइड कीजिएगा, हाँ, सोसाइटी को, with the objective of earning. देखिए ये अर्निंग जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, अर्निंग अ प्रॉफिट। बिजनेस का मतलब ही होता है प्रॉफिट। बिजनेस खोल रहे हो तो आपकी थिंकिंग जो होगी वो होगी सिर्फ प्रॉफिट के बारे में। मतलब आपकी ऑब्जेक्टिव, ये जो ऑब्जेक्टिव आपका उद्देश्य है कि मुझे प्रॉफिट कमाना है, तो आपका जो उद्देश्य है वो प्रॉफिट कमाने का होगा। तो इसके डेफिनेशन में हमें क्या पता चल रहा है बिजनेस के, कि आप जो एक अपना इंस्टीट्यूट खोलोगे या फिर आप अपने कोई फर्म खोलोगे, फर्म का मतलब भी सिंपल होता है कि कोई भी स्टोर या फिर कोई बड़ा सा दुकान जो भी आप खोलेगा वो फर्म होते हैं, छोटे छोटे फर्म या फिर बड़े बड़े फर्म जो बड़े बड़े दुकानें होती है, ठीक है, इन सबको हम लोग फर्म बोलते हैं। तो ये जो ऑब्जेक्टिव इनकी क्या रहती है? प्रॉफिट कमाना, कि मुझे प्रॉफिट कमाना है। और एक तरह से बिजनेस क्या है, एक बिजनेस को एक तरह से बोल सकते हैं कि ये एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है। इकोनॉमिक एक्टिविटी, इकोनॉमिक के बारे में तब सुने होंगे कि इकोनॉमिक होती क्या है। इकोनॉमिक ऐसा ऐसा कॉमन टर्म है जो हमेशा हम लोग अपने डे टू डे लाइफ में सुनते हैं, अपने न्यूज़ में भी सुनते थे, हमारी जो इकोनॉमिक ग्रोथ है कंट्री की ऐसी है, अच्छी है, खराब है, ये सुनते रहते हैं इकोनॉमिक के बारे में। तो इकोनॉमिक आपको किसके में इंडिकेट करती है? मनी के टर्म में। बिजनेस में इकोनॉमिक किसका टर्म यूज करती है? मनी का। मनी एंड मॉनिटरी, इस टर्म में इकोनॉमिक मतलब ये एक ऐसा बिजनेस है जो इकोनॉमिक एक्टिविटी करता है, बिजनेस पैसों का मतलब कि मनी का मॉनिटरी एक्टिविटी करता है। बिजनेस कर रहे हो तो फ्री में तो आप किसी को दोगे नहीं, अगर किसी को सामान दे रहे हो तो उसके बदले आप उससे पैसा लोगे। अगर आप यहाँ पे पेन को बेच रहे हो तो उसके बदले में आप इस व्यक्ति से पैसा लोगे। तो ये कैसी एक्टिविटी है? ये इकोनॉमिक एक्टिविटी है, which is related with the continuous and regular production। जैसा मैंने बताया कि बिजनेस जो होता है वो कंटिन्यूअस होगा, आप जब अपनी एक स्टोर खोल रहे हो तो आप स्टोर खोलोगे तो ये नहीं सोचोगे कि आज मैं अपनी स्टोर कर रहा हूँ, कल मैं अपनी स्टोर बंद कर दूंगा। नहीं, जब आपने स्टोर खोली है, उसमें सामान लगाया है बेचने के लिए, तो आपका हमेशा से उद्देश्य रहेगा कि अब मैंने जब दुकान खोल लिया है तो मेरा दुकान अब हमेशा चलेगा। हाँ, किस उद्देश्य से? कि प्रॉफिट कमाएंगे, प्रॉफिट कमाएंगे तभी ना चलेगा, लॉस में जाएगा तो ऑब्वियसली बंद करोगे। बट बिजनेस ये बोलता है कि आप प्रॉफिट के ही हमेशा, हम लोग बोलते हैं ना हमेशा थिंक पॉजिटिव, तो बिजनेस यही बोलता है कि think about a profit, profit के बारे में बस सोचो, प्रॉफिट के बारे में सोचोगे ऑटोमेटिक आपकी बिजनेस आगे बढ़ती रहेगी, कंटिन्यूअस लॉन्ग टर्म चलती रहेगी। तो यही होता है continuous and regular production, distribution of goods and service. मतलब कि जो हम लोग कंटिन्यूअस गुड्स एंड सर्विस का जो लेन देन करेंगे वो हमेशा हमारी रेगुलर चलती रहेगी। तो ये रहा बिजनेस का डेफिनेशन। बिजनेस बोलते क्या है, एक्चुअली में बोलते क्या है। ऐसे तो नॉर्मली हम लोग बिजनेस को क्या बोलते हैं, बाइंग एंड सेलिंग, खरीद रहे बेच रहे इसको बिजनेस। बट नहीं, बिजनेस का मतलब अब एक ही हो चुका है कि हमारा जो उद्देश्य होगा वो प्रॉफिट कमाने का और हमेशा कंटिन्यूअस चलते रहेगा। That is the two important point. अब नेक्स्ट आता है, जब हम लोग मीनिंग जान चुके हैं तो मीनिंग के बाद क्या होगा। देखिए, एक तो बात होती है कि जो बिजनेस होता है ना, बिजनेस कैसी एक्टिविटी, एक ह्यूमन एक्टिविटी है। ह्यूमन एक्टिविटी कैसे बोल सकते हैं, ह्यूमन एक्टिविटी कैसे बोल सकते हैं, इसके बाद डिस्कस करते हैं। देखिए, पहला तो एक ऑथर के थ्रू से एक डेफिनेशन हम बता रहे हैं। जैसे ऑथर्स भी जो होते हैं, जो उन्होंने भी अपनी डेफिनेशन एक दी है। तो ल्यूइस एच हनी, इनका जो डेफिनेशन है, business is an economic activity related towards producing and और acquiring wealth through buying and selling. वो इनका मतलब क्या, इनका भी सेम मीनिंग है जो हम लोग प्रीवियसली अभी जस्ट मीनिंग ऑफ बिजनेस में पढ़े। ये भी बोलते हैं कि जो बिजनेस होगा वो एक ह्यूमन एक्टिविटी, ह्यूमन एक्टिविटी क्या, वो अभी हम लोग थोड़ी देर बाद डिस्कस करते हैं। बट एक ये ऐसी एक्टिविटी, ह्यूमन एक्टिविटी जो टुवर्ड्स किसके, डायरेक्टली एक्वायरिंग the wealth, मतलब जो भी हम लोग प्रोड्यूस कर रहे हैं। अगर हम लोग क्या प्रोड्यूस, अगर हम लोग कोई भी ये सपोज that produce करें, अगर हम लोग चीनी का प्रोडक्शन कर रहे हैं, मतलब कि शुगर प्रोडक्शन कर रहे हैं, चीनी का प्रोडक्शन कर रहे हैं, तो चीनी का प्रोडक्शन कर रहे हैं तो ये तो नहीं होगा किसी चीनी का प्रोडक्शन कर रहे हैं और अपना यूज कर रहे हैं, नहीं ना। प्रोडक्शन करने का मतलब ये होगा कि बेच रहे हैं हम लोग, बेचेंगे मार्केट में, लोग क्या खरीदेंगे, बाइंग करेंगे और उस चीज़ को सेल करेंगे। फैक्ट्री में बनता है वो जाता है दुकानदार के पास, दुकानदार किसको देता है, कंज्यूमर को देता है, मतलब कि जो ग्राहक होते हैं उनको देता है, उनकी ज़रूरतों को पूरा करता है। तो ये होता है बाइंग एंड सेलिंग का प्रोसेस यहाँ पे चलता है। हम लोग इनसे खरीद रहे हैं फिर उनको बेच रहे हैं, तो ये बाइंग एंड सेलिंग। और ये सब प्रोसेस करने में क्या अर्न होता है, वेल्थ। वेल्थ मीन्स जो हम लोग इनकम पाते हैं। अगर ये इनको बेच रहे हैं, अगर शुगर में चीनी इनको दे रहे हैं तो इन बदले में क्या इनको देंगे, पैसा देंगे, मनी देंगे। अब जब ये खरीद लिए, ये जो कस्टमर है, कस्टमर को जब ये सामान दे रहे हैं तो कस्टमर इनको क्या दे रहा है, मनी दे रहा है। तो ये सब क्या हुआ, ये सबको ही हम लोग एक सिंपल भाषा में वेल्थ बोलते हैं, ये पैसा। तो ये बोला जाता है कि ये ऐसी एक्टिविटी, ह्यूमन एक्टिविटी इसलिए कही जा रही है because human being इस पे इन्वॉल्व है। इसमें कौन इन्वॉल्व है, ह्यूमन बीइंग। ये एक ऐसी एक्टिविटी जो ह्यूमन बीइंग ही कर सकते हैं, मैं और आप ही कर सकते हैं, लोग कर सकते हैं। तो ये है definition by the author, author के थ्रू से ये डेफिनेशन दिया गया है बिजनेस के बारे में। तो I hope ये बिजनेस का पूरा कंसेप्ट समझ में आ गया कि बिजनेस होता क्या है। नेक्स्ट अब हम लोग जानेंगे ह्यूमन एक्टिविटी बोल रहे हैं। देखिए ह्यूमन एक्टिविटी क्या होता है। ह्यूमन एक्टिविटी एक ऐसा एक्टिविटी है जो ह्यूमन बीइंग खुद करता है, जो हम लोग खुद करते हैं। पहले क्या काम करते हैं हम लोग, ये बस हम लोग लाइफ में दो ही काम ही करते हैं, एक नॉन एक्टिविटी भी करेंगे और एक एक्टिविटी भी करेंगे। एक सिंपल सा बात है, इकोनॉमिक एक्टिविटी हम लोग कब करेंगे, जैसे कि मैं ये दोनों काम कब करूंगी, एक टाइम में करूंगी जब मैं बहुत ही वेल नॉलेजेबल हो जाऊंगी, मेरे पास कोई डिग्री होगी या फिर किसी चीज़ में मैं एक्सपीरियंस हो जाऊंगी और किसी में कंपनी में या फिर मैं कहीं पर काम करूंगी। तो अगर मैं कहीं पर काम करूंगी वहाँ पे मैं क्या कर रही हूँ, सर्विस दे रही हूँ, उनको मैं सर्विस दे रही हूँ, तो बदले में वो मुझे क्या देंगे, पैसा देंगे। तो मेरी एक तरह से क्या हुई, अच्छी खासी इनकम हो गई। एक काम तो मैं ये करूँगी। और एक होता है non economic activity. Non economic activity में मैं क्या कर सकती हूँ, जैसे कि मैं किसी का अगर हेल्प कर दे रही हूँ, ठीक है, अगर किसी को मैं फ्री में ट्यूशन पढ़ाकर अगर उसकी हेल्प कर दे रही हूँ, उसको 10th का बोर्ड में हेल्प कर दी मैं उसको, और वो बहुत अच्छा परसेंटेज से लाया, पर मैंने कोई फीस नहीं लिया। तो जब हम लोग का इंटेंशन रहता है कि हम लोग से किसी पैसे से कोई मतलब नहीं होगा, किसी का हेल्प से होगा, अगर किसी का मदद अगर हम लोग कर रहे हैं तो वो आता है नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी। और जब हम लोग कोई भी काम कर रहे हैं या फिर कोई सर्विस दे रहे हैं और बदले में कुछ ले रहे हैं, उसको क्या बोलेंगे, उसको हम लोग इकोनॉमिक एक्टिविटी कहेंगे। तो हर एक ह्यूमन बीइंग दो ही काम करता है, या फिर इकोनॉमिक एक्टिविटी करेगा या फिर नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी करेगा। इसीलिए इसका हेडिंग है human activity. I hope it's clear. तो अब डेफिनेशन पे आते हैं कि इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या बोलता है। इकोनॉमिक एक्टिविटी बोलता है कि ये एक एक्टिविटी है यस, कि ये एक एक्टिविटी है। कैसी एक्टिविटी है? इकोनॉमिक एक्टिविटी है। इकोनॉमिक एक्टिविटी कैसी एक्टिविटी है? इकोनॉमिक एक्टिविटी है which can be earn. देखो मैंने बोला ना पैसा कमाने के इंटेंशन, अर्न का मतलब क्या होता है? सब कुछ लेना, हाँ, अर्निंग, लाइवलीहुड। लाइवलीहुड का मतलब क्या होता है? लाइवलीहुड का मतलब होता है सोर्स ऑफ इनकम। क्या होता है? सोर्स ऑफ इनकम, जहां से हमें पैसा मिलता है, सोर्स ऑफ इनकम, जहां से हमें पैसा मिलता है उसे हम बोलते हैं लाइवलीहुड। सपोज that मैं अगर किसी इंस्टीट्यूट में अगर पढ़ा रही हूँ तो बदले में मेरी लाइवलीहुड क्या होगी? पैसा होगा, मैं अर्न करूँगी और उसी पैसा से मैं अपना जो भी मेरे खर्च होंगे, जो भी मेरे एक्सपेंडिचर्स होंगे उसको मैं चलाऊंगी। तो उस टर्म को क्या कहेंगे? उस टर्म को लाइवलीहुड कहते हैं। तो इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या बोलता है? इकोनॉमिक एक्टिविटी यही बोलता है कि ऐसी एक्टिविटी जिससे कि हम अर्न करते हैं और जो हमारी लाइवलीहुड होती है, जो हमारी सोर्स ऑफ इनकम होती है, या फिर जो हमारी हम जिसके प्रति हम लोग अपने ज़िंदगी को अच्छे से मतलब कि बैलेंस करके चलते हैं, वो इसको हम लोग क्या कहेंगे? इकोनॉमिक एक्टिविटी कहेंगे। जैसे कि मैंने बताया कि अगर मैं किसी इंस्टीट्यूट में पढ़ा रही हूँ, अब पैसा मुझे आ रहा है, अब मेरी इनकम उसी से चल रही है और मेरे जितने भी खर्चे हैं, जो भी मेरी ज़रूरतें सामान है, मैं उसी से ला रही हूँ। अगर मैं नहीं कमाती, अगर मैं पैसा नहीं अर्न कर रही हूँ, तो मेरी लाइवलीहुड कैसे चलती, मैं अपनी ज़िंदगी को कैसे जीती? नहीं चल, जो मेरी डिमांड होती वो डिमांड मैं नहीं खरीद पाती। तो ये होता है इकोनॉमिक एक्टिविटी। ये बताता है कि आप जो काम कर रहे हो, आपका जो काम कर रहे हो वो क्या होनी चाहिए? अर्निंग का मोटिव होना चाहिए, आप कमा रहे हो। जैसे कि देखिए एक एग्जाम्पल है वर्कर। वर्कर एक फैक्ट्री में काम कर रहा है। क्यों काम कर रहा है? उसको क्या जरूरत है फैक्ट्री में 8 घंटे ड्यूटी करने का? उसे कुछ मिल रहा होगा तभी वो काम करेगा। मतलब कि वो फैक्ट्री में काम कर रहा है तो उसे पैसा मिल रहा है, पैसा से वो क्या करेगा? अपनी लाइवलीहुड को अच्छे से, मतलब अपनी जो लाइफ है उसको बहुत अच्छे से जिएगा। तो ये होता है worker work in a factory. अब एक और एग्जांपल देखिए, जैसे डॉक्टर है ऑपरेटिंग his client. देखिए डॉक्टर अपने क्लाइंट से मतलब कि क्लाइंट से ऑपरेट कर रहा है, मीन्स उनसे मिल रहा है, उनका इलाज कर रहे हैं। डॉक्टर यही तो काम करेगा, इनको सजेशन देगा या फिर इनकी इलाज करेगा, मतलब हेल्थ इशू से रिलेटेड जो डॉक्टर्स काम करते हैं। तो डॉक्टर उनसे काम कर रहे हैं तो ऐसा तो नहीं है कि फ्री में वो काम करवा रहे हैं। जैसे सपोज that ये डॉक्टर है, ये कौन है, डॉक्टर है, और ये कौन है, ये पेशेंट है, ये पेशेंट है। डॉक्टर और पेशेंट दो लोग हैं। तो अब इसमें क्या हो रहा है, डॉक्टर क्या काम कर रहे हैं, डॉक्टर इनको सर्विस दे रहे हैं। सर्विस किस केस में, या फिर उनकी कोई बीमारी होगा, उस बीमारी का इलाज निकाल रहे हैं कि क्या उपचार होना चाहिए आपके, तो इनको क्या करें, सर्विस दे रहे हैं। आप वो सर्विस तो ये फ्री में तो एक लोग को दे सकते हैं, दो लोग को दे सकते हैं, सभी लोग को तो दे नहीं सकते हैं। तो क्या करेंगे वो उसके बदले में क्या लेंगे, इनसे कुछ कंपनसेशन लेंगे, मतलब कुछ पैसा लेंगे, इनकम लेंगे। तो उसी को बोला जाता है इकोनॉमिक एक्टिविटी। जो हम किसी को कोई सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं और बदले में मुझे कुछ मिल रहा है, तो वो क्या एक्टिविटी होती है, ये इकोनॉमिक एक्टिविटी है। और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या होती है, जिसमें कि हम सर्विस बस दे रहे हैं पर हमारे कुछ मोटिव नहीं है कि हम कुछ उनसे ले वापस ले कुछ, सिर्फ हम देने के सर्विस लेते हैं। इसीलिए होता है साइकोलॉजिकल सेटिस्फेक्शन, हम अपने मन की संतुष्टि के लिए उस काम को करते हैं। जैसे कि सपोज that अगर यहाँ ये रोड है, अगर कोई एक ऐसा आदमी है जिसे दिखता नहीं है, मतलब वो अंधा है, वो व्यक्ति अंधा है और रोड क्रॉस नहीं कर पा रहा है, बट आप क्या किए, उनकी हेल्प कर दिए, इनको रोड क्रॉस करवा दिया। रोड क्रॉस करवा दिया तो क्या आप उनसे पैसा मांगोगे कि मैंने आपको रोड क्रॉस करवाया तो आप मुझे पैसा दो? नहीं ना। आप क्या करेंगे, आप फ्री अपने मतलब अपने तसल्ली के लिए, अपने मतलब सेटिस्फेक्शन के लिए कि मुझे किसी का हेल्प करके अच्छा लगा, उसके बदले में आपने कुछ उससे मांगा नहीं, तो आपने एक अंधे व्यक्ति को रोड क्रॉस करवा दिया, तो ये कैसी कैसी सेटिस्फेक्शन, इसको हम साइकोलॉजिकल सेटिस्फेक्शन बोलते हैं। तो आपने इनको कर दिया, बदले में आपने कुछ भी नहीं उनसे लिया, तो इसी को बोलते हैं नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी के बदले में हम कुछ नहीं लेते। देखिए एग्जाम्पल है सिंपैथी, किसी के ऊपर आप दया दिखाते हो तो दया दिखाना कैसी एक्टिविटी है, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी। बदले में दया दिखाते हो तो ये तो नहीं बोलते हो कि मैं आपके ऊपर दया दिखा रहा हूँ तो मुझे कुछ पैसा दो, नहीं ना, ऐसा नहीं होता हम लोग के साथ। हम लोग बस जो हमारी फीलिंग्स होती है वो बाहर आती है। तो ये सिंपैथी होता है, लव होता है। आप मम्मी पापा से प्यार, मम्मी पापा आपसे प्यार करते हैं, आपके ऊपर इन्वेस्ट करते हैं, तो बदले में आपसे कुछ मांगते तो नहीं है, है ना। हम लोग क्या करते हैं, उनके बदले में कुछ देते नहीं है, बट उनका वो लव होता है, प्यार होता है। तो ये भी कैसी एक्टिविटी होती है, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी होती है। और सेंटिमेंट, ये सब चीज़ें जितनी हैं जो हमें फीलिंग से रिलेटेड होती है, साइकोलॉजिकल सेटिस्फेक्शन से होती है, ये सब आती है नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी में। So next one, अब आते हैं फीचर्स ऑफ बिजनेस। बिजनेस का फीचर्स, फर्स्ट फीचर्स है the main objective of business should be earn profit. जैसे स्टार्टिंग जब हम लोग बिजनेस के बारे में पढ़े तो पहले जानेंगे बिजनेस का ऑब्जेक्टिव होना चाहिए प्रॉफिट, तो प्रॉफिट होनी चाहिए। तो फीचर्स में भी ये बोलता है कि सबसे पहले जो ऑब्जेक्टिव होगी वो क्या होगी, प्रॉफिट होगी, प्रॉफिट अर्न करना। अब बिजनेस खोल रहे हो फ्री में, तो हाँ बिजनेस खोलोगे तो आपका जो भी ऑब्जेक्टिव होगा क्या होगी, प्रॉफिट होगी, कि मुझे पैसा कमाना है, मुझे प्रॉफिट कमाना है बिजनेस से, तो आपकी वही उद्देश्य होगा प्रॉफिट का बिजनेस में। नेक्स्ट आता है it is an economic and non economic activity. Economic activity and non economic activity, जैसा मैंने डिस्कस किया, इकोनॉमिक एक्टिविटी होता है जो हम किसी चीज़ को अर्न करने के लिए, मतलब कमाने के लिए अपना सर्विस तो दे रहा है बट उसके बदले कुछ ले रहा है। बट नॉन इकोनॉमिक में क्या होता है, उल्टा होता है, मतलब कि हम लोग बस सर्विस देंगे उसके बदले कुछ लेंगे नहीं, तो वो होता है नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी। बिजनेस दो तरह से होती है, इकोनॉमिक या फिर नॉन इकोनॉमिक। एक और नॉन इकोनॉमिक क्या होता है, बहुत लोग क्या होते हैं बिजनेस खोलते हैं किस टाइप का, नॉन इकोनॉमिक, मतलब कि वो चैरिटी में काम करते हैं। जो चैरिटी में काम करते हैं वो सिर्फ देते हैं दूसरे से, कुछ लेते नहीं है, तो वो भी एक तरह से बिजनेस कर रहे हैं, पर उनकी एक्टिविटी क्या है, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी। जो भी चैरिटी में काम करते हैं वो सब किस में आते हैं, नॉन इकोनॉमिक में आते हैं, और वो साइकोलॉजिकल सेटिस्फैक्शन उनकी है इसलिए। नेक्स्ट आता है बाइंग एंड सेलिंग। बिजनेस जब कर रहे हैं तो किस चीज़ का, बाइंग एंड सेलिंग। आप जब एक स्टोर खोले हो तो इसमें जो भी गुड्स होती हैं, गुड्स वो क्या करते हो आप, लोगों को दोगे, जो आएंगे किनको दोगे, जिनको ज़रूरत होगी। तो जैसे कस्टमर आया, कस्टमर अगर आपके स्टोर पे आता है तो आप उनको गुड्स देते हो और फिर उनको सर्विस भी देते हो, अच्छी सर्विस दोगे, जैसा आप व्यवहार करोगे उनके साथ वैसा आपके वो दुकान पर आएंगे। तो ये बिजनेस का ये जो फीचर्स होते हैं, ये जितने भी 5 फीचर्स ये सारे कुछ एक बिजनेस के अंदर होनी चाहिए। ये बिजनेस बोलता है। एक तो प्रॉफिट तो होनी चाहिए, और फिर दूसरी क्या होती है, economic and non economic activity. दूसरा buying and selling. Buying and selling process तो चलेगा बिजनेस में, आप कुछ दो और फिर किसी से लो, ये प्रोसेस चलता है। आपने ये स्टोर खोला, आपने इनको गुड्स दिया, तो आपने भी तो कहीं से खरीद के लेके आया होगा, आप उनको सेल कर रहे हो, ये आपसे बाई कर रहे हैं, मतलब खरीद रहे हैं, तो ये बाइंग एंड सेलिंग का प्रोसेस चलता है। नेक्स्ट आता है it may be in a group and isolated. Yes, group and isolated. Group और आइसोलेटेड का मतलब क्या होता है?
ग्रुप का मतलब जानते हो तो ग्रुप ऑफ पर्सन। बिजनेस आप किसी तरह से भी खोल सकते हो, ये आपका चॉइस है। बिजनेस आपको चॉइस भी देता है कि आपको खोलनी किस तरह से है। वो हम लोग आगे पढ़ेंगे कि बिजनेस के भी कुछ होते हैं फॉर्म्स। तो ग्रुप में आप खोलना चाहोगे तो क्या 2-3 लोग मिलकर एक बिजनेस खोलते हैं। हम लोग सुनते हैं कि 2-3 लोग पार्टनर बनकर इस बिजनेस को चला रहे हैं और बहुत अच्छी चल रही है। तो ये लोग ने कौन मेथड अप्लाई किया? ग्रुपिंग मेथड, मतलब कि ग्रुप तो अपने ग्रुप में पार्टनरशिप करके ये सब करके। और आइसोलेटेड का मतलब या फिर आप एक सिंपली अब एक व्यक्ति भी अपना बिजनेस खोल सकता है। जैसे कि हम लोग देखते भी हैं जो हमारे ज़रूरत के सामान, जैसे कि स्टोर जो होती है, जो स्टेशनरी स्टोर्स होती है, जैसे बुक्स कॉपी की दुकान होती है, वहाँ पे कितने कितने दुकानदार होते हैं, एक ही होते हैं ना, एक से ज़्यादा तो होते नहीं है। तो वो आइसोलेटेड होते हैं, वो एक सिंपली अपना एक फर्म खोलते हैं, एक छोटा सा फर्म खोलते हैं, मतलब एक छोटे से दुकान खोलते हैं जिसमें कि एक अकेला ही इंडिविजुअल मालिक रहता है दुकान का, स्टोर का। अब होता है रिस्क फैक्टर। रिस्क फैक्टर होता क्या है? रिस्क का मतलब जानते हैं डेंजर जोन। तो बिजनेस में क्या होता है ना, ये रिस्क जो होता है ना उसको कोई बुलाता नहीं है, अपने आप चले आता है कि भाई आप इतना सब सामान ले रहे हो और साथ में मुझे भी ऐड कर लो, मैं इन सभी के साथ रहूँगा। तो ये जो रिस्क होता है ना, रिस्क बिजनेस के साथ है। अगर बिजनेस के साथ प्रॉफिट है तो अगर आप मान के चलते हो कि मैं बिजनेस खोल रहा हूँ, मेरी उद्देश्य है प्रॉफिट, मेरी उद्देश्य क्या है? प्रॉफिट। आप इसको अपने साथ लेके चल रहे हो तो रिस्क बोलेगा कि आप इसको साथ लिए हो तो मुझे भी लेना पड़ेगा। तो हर बिजनेस में रिस्क होता है, it is compulsory. Risk कैसे, किस टाइप के रिस्क होते हैं? रिस्क आप सोच सकते हो कि अगर आप एक दुकान खोल रहे हो, ठीक है, मतलब कि आप एक इलेक्ट्रॉनिक दुकान खोल रहे हो जिसमें कि आप फ्रिज, एसी, कूलर ये सब कर रहे हो, तो इलेक्ट्रिक सामान में कभी कभी होते हैं शॉर्ट सर्किट भी हो जाते हैं, है ना। शॉर्ट सर्किट की वजह से क्या होता है, आग लग जाती है दुकान में। तो ये सब क्या है, रिस्क होते हैं। अरे यार, जब दुकान खोल रहे हैं कि जो हम अपना इलेक्ट्रिक का जो काम कर रहे हैं उसको इतना अच्छे से करेंगे कि हम लोग को हमारे दुकान में आग नहीं लगनी चाहिए। आप ये रिस्क लेकर चल रहे हो, अगर अच्छे से नहीं रखेंगे अपने जो भी बिजली का तार जो भी लगते हैं फर्म में, अगर वो नहीं करेंगे तो क्या होगा, आग लग सकती है। आग लग सकती है मतलब कि आप एज्यूम कर रहे हो, सोच रहे हो कि अगर अच्छे से अपने बिजली के सामान जो भी लगते हैं उन सबको अगर अच्छे से हम नहीं देखेंगे तो क्या होगा, रिस्क अपने आप आ जाएगा, आग लग जाएगी, मेरी दुकान जल जाएगी और मुझे बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। तो आप जब प्रॉफिट के बारे में सोचते हो तो रिस्क के बारे में भी सोचते हो।
अगर सपोज that आप एक ऐसी दुकान, आप जब एक दुकान मतलब कि आप एक बिजनेस करना चाह रहे हो, सपोज that आप बिजनेस कर रहे हो, तो आप सोचोगे कि मैं ऐसी जगह पे बिजनेस करूँ जहाँ मेरे एकदम अच्छे खासे से मेरी फर्म चले और प्रॉफिट बहुत सही आए। देखिए ज़्यादा कोई बड़ा बड़ा एग्जाम्पल नहीं, छोटा सा एग्जाम्पल जैसे बुक कॉपी का। आप अपने आप से सोचो कि एक कोई एक व्यक्ति है जो बुक्स की दुकान खोलना चाहता है, वो कहाँ खोलेगा? ऐसी जगह पे तो खोलेगा नहीं जहाँ अनपढ़ लोग रहते हैं सिर्फ, वहाँ क्या उसकी बिजनेस चलेगी? नहीं चलेगी। वो कहाँ खोलना चाहेगा? वो ऐसी जगह खोलेगा जहाँ पे कॉलेज है, स्कूल्स हैं और जहाँ पढ़ने वाले बच्चे हैं, ऐसे ऐसे जगह पर वो खोलेगा बिजनेस। क्यों खोलेगा? क्योंकि इन सब की ज़रूरतें क्या रहेंगी? बुक्स रहेंगी, बुक्स रहेंगी, कॉपीज रहेंगी, इसलिए वो खोलेगा। अगर तो भी वो रिस्क लेके चलेगा ना। अगर वो ये सब नहीं सोचेगा कि नहीं कहीं भी मैं दुकान खोल देता हूँ मेरी दुकान चलेगी, अगर वो रिस्क लेके नहीं चलेगा तो, इसलिए रिस्क को लिया। सपोज that अगर इन्होंने रिस्क नहीं लिया कि मैं कहीं पे भी दुकान खोल, अगर आप जहाँ वो दुकान का ज़मीन लिए हैं पता चला कि वहाँ पर अनपढ़ लोग रहते हैं, इलिटरेट पीपल रहते हैं, तो क्या वहाँ पर उनकी दुकान चलेगी नहीं? उन्होंने रिस्क को लाइटली लिया। अगर स्ट्रांग से लेते कि नहीं अच्छे से मुझे देखकर पूरे एरिया को अच्छे से देखकर मुझे अपनी स्टोर को खोलनी चाहिए, अगर वो ऐसे करते तो शायद उनकी बिजनेस ही चलती, बट उन्होंने रिस्क को ध्यान नहीं दिया, ऐसे खोल दी दुकान, तो अब इनको रिस्क तो लेनी पड़ेगी। तो हमेशा रिस्क फैक्टर को हर एक बिजनेसमैन रिस्क को अपने दिमाग में रख के चलता है कि मैं कम से कम रिस्क लेकर चलूं। प्रॉफिट उसका अपोजिट होता है, मतलब कि रिस्क कम प्रॉफिट ज़्यादा, ये होता है बिजनेस का रूल। फीचर्स पढ़ लिए हम लोग ने, फीचर्स होते क्या, ये सारे चीज़ हमें एक बिजनेस में देखने को मिलती है। हम लोग डे टू डे लाइफ में भी देखते हैं कि कैसे एक मार्केट में जो सबसे अच्छी दुकान जो चलती है वो कैसे चलती है, इन्हीं सब चीज़ों से चलती है। Now the next heading is characteristics. हर चीज़ का कैरेक्टरिस्टिक्स तो होता है, हमें पढ़ते आए हमेशा, और बिजनेस में भी पढ़ना पड़ेगा कैरेक्टरिस्टिक्स की होते क्या हैं। पहला कैरेक्टरिस्टिक्स होता है economic activity. Economic activity, profit motive and risk, ये तीन एक ऐसी पॉइंट है जो पूरे बिजनेस में हमें पढ़ना पड़ेगा। Because इसीलिए स्टार्टिंग से हम लोग जान जाए कि ये होती क्या है, वो बेटर होगी। क्या economic activity, economic activity, buying and selling, continuous process, profit motive, risk and uncertainty, and last but not the least is creative and dynamic. ये जो है हेडिंग्स, ये जितने भी हेडिंग्स आपको दिख रही है, ये क्या कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ बिजनेस है, बिजनेस के कैरेक्टरिस्टिक्स है।
तो अब हम लोग वन बाय वन करके इन सारे कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में पढ़ेंगे। Okay, let's discuss.
उनके नंबर नहीं लग रहा है क्या?
देखिए, फर्स्ट जो हेडिंग हम लोग की है वो क्या है, Economic activity. Economic activity, economic activity क्या होती है? हम लोग ने जैसा पढ़ा कि इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या होती है, it is activity which is use for earning and livelihood. तो इसमें भी सेम यही होता है, जो हम ऐसी एक एक्टिविटी है जो अपनी लाइवलीहुड के लिए और अर्निंग पर्पस के लिए हम लोग करते हैं। देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, बोल रहा है कि ये एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है, production and distribution goods and service. ये एक एक्टिविटी है। कैसी एक्टिविटी है? इकोनॉमिक एक्टिविटी है जो किस पर काम करती है, प्रोडक्शन में and distribution of goods and service. जैसे कि ये एक एक्टिविटी है, सपोज that ये एक क्या है, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है, इंडस्ट्री है। अगर ये शुगर बनाती है, चीनी बनाती है, चीनी का उत्पादन करती है, चीनी का उत्पादन करती है, तो ये क्या करती है, प्रोडक्शन किसका कर रही है, शुगर का कर रही है, और डिस्ट्रीब्यूट किसको कर रही है, जो जिनको जरूरत है। जरूरत किसको होगी, दुकानदार से आएंगे पहले तो फैक्ट्री से ही माल लेते हैं, तो उनको क्या करेगी, डिस्ट्रीब्यूट करेगी, बांटेगी, देगी। तो ये जो लेने और देने का प्रोसेस किया जा रहा है कि जो वो उत्पादन कर रहे हैं और दे रहे हैं, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, इकोनॉमिक एक्टिविटी बोलते हैं। जैसे कि सबसे बेस्ट एक एग्जाम्पल आपका दिया है बैंकिंग। ये तो एग्जाम्पल है ही प्रोडक्शन का। एक बैंकिंग क्या होता है, बैंकिंग में भी पैसा का जो हमारी लेन देन होती है, सिंपली भाषा में बोल सकते हैं। बैंक में क्या होता है, कस्टमर आता है, डिपॉजिट करता है और उसको उसके बदले क्या मिलती है, उसकी तो पैसा मिलेगा प्लस इंटरेस्ट भी मिलता है। तो क्या होता है, मनी का, जब मनी का ट्रांजेक्शन होता है, मनी का मतलब कि मनी का ट्रांजेक्शन मतलब कि पैसा का लेन देन नहीं, मतलब कि अगर ये इंडस्ट्री है, अगर ये एक मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है, अगर ये दे रही है चीनी किसी को, तो बदले में क्या ले रही है, पैसा ले रही है। तो उसी को ही हम लोग इकोनॉमिक एक्टिविटी कहते हैं। जो भी हम लोग इकोनॉमी मतलब जो भी पैसों से रिलेटेड जो भी काम रहते हैं, किसी को अगर गुड्स दे रहे हैं तो उसके बदले में पैसा ले रहे हैं, वो चीज़ क्या होती है, इकोनॉमिक एक्टिविटी। और इकोनॉमिक एक्टिविटी के बारे में बहुत अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं। इंश्योरेंस भी यही करती है आपके साथ।
आपको एक अच्छा खासा स्कीम देती है। अब लाइफ इंश्योरेंस लीजिए या फिर हेल्थ इंश्योरेंस लीजिए, अब उसके बदले में क्या कहते हो, पैसा देते हो उनको, और जब उनका मैच्योरिटी पीरियड आता है तो फिर वापस आपको मिल जाता है। तो ये क्या हो रहा है, मनी का इंटरचेंज हो रहा है। तो जब मनी का ट्रांजेक्शन्स होते हैं उन्हें हम लोग इकोनॉमिक एक्टिविटी से इंडिकेट करते हैं। इकोनॉमिक का मतलब ही होता है कि मनी, सिंपल वे से बोल सकते हैं। और कुछ लिखा हुआ है, it provide a source of income. देखिए सोर्स ऑफ इनकम, जब हम लोगों ने मनी, इकोनॉमिक एक्टिविटी और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी के बारे में पढ़ा तो ये सोर्स ऑफ इनकम किसको इंडिकेट किए थे, लाइवलीहुड को किए थे, लाइवलीहुड को इंडिकेट किए थे। तो लाइवलीहुड को हम लोग ने क्या बोला था, सोर्स ऑफ इनकम, जिससे हमारी इनकम, हमारी जो इनकम जनरेट होती है उसे हमें सोर्स ऑफ इनकम कहते हैं। टू the society, society से business result in generation of employment opportunity, मतलब कैसे इकोनॉमिक एक्ट, जैसे कि मैंने अपने एक एग्जांपल लिया था, अगर मैं किसी इंस्टीट्यूट में पढ़ा रही हूँ, हाँ, तो क्या हुआ, एक तरह से मुझे क्या मिला, एक एम्प्लॉयमेंट मिला, मुझे एक एम्प्लॉयमेंट मिला। तो एम्प्लॉयमेंट मिलने के बाद क्या मुझे मिलेगा, पैसा मिलेगा। तो जब मुझे एक एम्प्लॉयमेंट भी मिल रहा है और पैसा भी मिल रहा है तो उस टर्म को क्या बोलेंगे, इकोनॉमिक एक्टिव एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी बोलेंगे। और किसके टर्म में आएगी, ये इकोनॉमिक के टर्म में आएगी। एंड और तो और जब एम्प्लॉयमेंट होगी सबसे ज़्यादा तो उससे क्या होगी, the growth of the economy, मतलब कि हमारी जो देश की जो इकोनॉमिक होगी वो भी बढ़ेगी। अगर सपोज that आप देखते हो हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ जो होती है, जो हम लोग सुनते हैं कि हमारी देश की इकोनॉमिक ग्रोथ अभी कम है, किसके बेसिस पे होते हैं, एम्प्लॉयमेंट के, मतलब कि रोजगार और बेरोजगार। इसलिए हमारी जब अगर ज़्यादा हमारा एम्प्लॉयमेंट होगा, अगर एम्प्लॉयमेंट ज़्यादा होगा तो हमारी जो ग्रोथ होगी वो बहुत ज़्यादा होगी। किसकी ग्रोथ, कंट्री की ग्रोथ होगी, हमारी तो ग्रोथ होगी, हमारी डिमांड्स बढ़ेंगी, हमारी जो भी डिमांड्स होंगे सारे हम लोग फुलफिल करेंगे और अपनी ज़िंदगी बहुत एक लाइफ स्टाइल बहुत अच्छी होगी हमारे, हमारे तो बढ़ेंगे प्लस कंट्री की भी बढ़ेंगे। हमारी इनकम बढ़ती है तो कंट्री की भी बढ़ती, कंट्री की भी इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़ती है। तो इसीलिए एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म होता है इकोनॉमिक ग्रोथ। और बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए या फिर बैंकिंग हो या इंश्योरेंस हो, जितना ज़्यादा आप इन सभी में इन्वेस्ट करते हो तो इनकी तो जो एक्सपेंडिचर, मतलब जो भी उनकी जो व्यापार होते है वो तो बढ़ती है, साथ में साथ कंट्री को भी कंट्रीब्यूट जाता है। तो ये जो एक एक्टिविटी है ये सिर्फ हमें ही फ़ायदा नहीं देती, हमारे देश को भी फ़ायदा देती है। इसलिए इकोनॉमिक एक्टिविटी बहुत इंपॉर्टेंट है। Next heading is Buying and selling, business कर रहे हैं, बाइंग एंड सेलिंग तो करेंगे क्योंकि ये तो प्राइमरी ड्यूटी है। बिजनेस करने का मतलब ही होता है कि हम कुछ सामान खरीद रहे हैं और कुछ सामान किसी को दे रहे हैं। तो ये जो चलता है रिलेशन चलता है एक कस्टमर और एक शॉपकीपर के बीच में, मतलब एक दुकानदार के बीच में, ये क्या होता है, किस पर डीलिंग करते हैं, बाइंग एंड सेलिंग पर डीलिंग करते हैं। बाइंग एंड सेलिंग, ये इस पर डीलिंग करते हैं। कौन करते हैं यहाँ पर? जो बिजनेस करते हैं, जो बिजनेस करते हैं इन दो एक्टिविटी पर वो अपने काम करते हैं, buying and selling पर। तो बिजनेस जब भी होता है बाइंग एंड सेलिंग पर होता है। आप कभी भी देखोगे या अपने अपने घर के बगल में जो भी मार्केट होगी उसमें देखोगे कि हमेशा बाइंग एंड सेलिंग का प्रोसेस चलता है। तो वो जो भी आपके जो भी शॉप खोले हुए हैं वो भी तो बिजनेसमैन ही होते हैं, तो बाइंग एंड सेलिंग कर रहे हैं, तो ये प्रोसेस बिजनेस का एक पॉइंट है। तो डेफिनेशन देखते हैं। एक बेसिक एक्टिविटी है, मतलब एक नॉर्मल एक एक्टिविटी है जो ट्रेडिंग करती है। ट्रेडिंग का मतलब क्या होता है? Purchasing and selling. Purchasing and selling, it means that buying and selling. The business involve the buying of the raw materials and plants, machinery, stationery and property. मतलब कि जब एक बिजनेस होता है, जब कोई किसी चीज़ का बिजनेस खोलता है, अगर सपोज that एक व्यक्ति है जो एक अपनी इंडस्ट्री खोल रहा है, ठीक है, किस चीज़ की, फर्निश्ड का, मतलब कि जो फर्नीचर बनाने वाली है, तो उसको रॉ मटेरियल क्या चाहिए? अगर उसे फर्नीचर की दुकान खोल रही है तो उसके लिए उसको रॉ मटेरियल क्या चाहिए? लकड़ी चाहिए। वो लकड़ी लाएगा ना, लोहा तो लाएगा नहीं उसके लिए, तो लकड़ी उसके लिए क्या होगी? रॉ मटेरियल होगी। तो रॉ मटेरियल को वो ऐसा बेचेगा मार्केट में जो कि फर्निश्ड हो। सीधे वो लकड़ी लाकर लकड़ी नहीं बेचेगा, लकड़ी को एक अच्छे से इसका रूप में, फर्नीचर के रूप में बनाएगा, तब जाकर मार्केट में बेचेगा। तो उसे ही कहा जाता है फिनिश्ड प्रोडक्ट। तो ये कौन बताता है? ये बाइंग एंड सेलिंग का रूल है। Next heading is continuous process. Starting में जब बिजनेस से स्टार्ट किए तो बिजनेस हमेशा कंटिन्यूअस चलना चाहिए। आपकी जो थिंकिंग होनी चाहिए ये होकर सोच के होनी चाहिए कि जो मेरी बिजनेस चल रही है वो कंटिन्यूअस चलेगी, इसमें कोई भी स्टॉप मतलब कि आप सोचिएगा नहीं कि हाँ एक दिन चलाए बिजनेस, अच्छी नहीं चली तो कल बिजनेस बंद कर देंगे। मतलब कि अब ये बिजनेस कर रहे हैं, ठीक है, तो बिजनेस कर रहे हैं तो आपने एक बिजनेस खोला, अच्छे खासे से बिजनेस तो खुल गई। आप क्या सोचोगे कि आज मैं बिजनेस चला रहा हूँ कल मैं बंद कर दूँ? नहीं, बिजनेस बोलता है जब आप बिजनेस खोल रहे हो तो आपकी बिजनेस हमेशा कंटिन्यूअस चलनी चाहिए, एकदम लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम। ये आपकी क्या होनी चाहिए, थिंकिंग होनी चाहिए।
तो इसमें क्या बताया गया, it is not for a single time transaction. Yes, single time transaction का मतलब क्या होगा? मतलब कि अगर जैसे कि मैंने ये पेन का एग्जांपल लिया कि ये मैं पेन किसी को बेच दे रही हूँ, एक बार बेच दिया, इसका मतलब ये बिजनेस नहीं है। जब वो कंटिन्यूअस अब वो काम करते रहोगे तभी वो बिजनेस होगा। तो बिजनेस क्या बोलता है कि continuous process of productions and distribution of goods and service is called business. Business उसी कहते हैं जो कंटिन्यूअस चलते रहे, कंटिन्यूअस पीरियड तक बाइंग एंड सेलिंग का प्रोसेस चलते रहे, उसे ही हम बिजनेस कहते हैं। और सिंगल टाइम ट्रांजेक्शन को हम लोग बिजनेस कंसिडर नहीं करते हैं। Next one is profit motive, most important. Business खोल रहे हो तो प्रॉफिट मोटिव ही सोच के खोलोगे, ये तो नहीं सोचोगे कि नहीं आज हम बिजनेस खोल रहे हैं कल हम अपने बिजनेस को, मतलब बिजनेस खोल रहे हैं मतलब कि प्रॉफिट नहीं, हमको सिर्फ लॉस में जाना है। आप ये सोचो तो बिजनेस खोलोगे नहीं। जो भी कोई काम करता है वो अच्छा सोच के करता है। तो बिजनेस का रूल है कि आप जब भी बिजनेस खोलो प्रॉफिट के मोटिव से खोलो, तभी आपकी बिजनेस चलेगी। इसलिए इसको प्राइमरी गोल बोला जाता है। प्राइमरी गोल, प्राइमरी गोल का मतलब क्या होता है? जो फर्स्ट स्टेज रहती है, जो फर्स्ट स्टेज रहती है एक बिजनेस का, फर्स्ट, जैसे कि हम लोग हर चीज़ की एक सीढ़ी चढ़ते हैं, तो बिजनेस खोलने से पहले जो पहली सीढ़ी चढ़ेंगे वो किस चीज़ की होगी? प्रॉफिट की होगी। पहले तो मैं जब इस पे बिजनेस के पे जाना है मुझे, तो मुझे ये सोच के चलना है कि मुझे प्रॉफिट कमानी है। <clears throat> तो इसीलिए आपको प्राइमरी गोल बोला जा रहा है बिजनेस में कि प्राइमरी गोल जो मेरी होगी वो क्या होगी भैया? प्रॉफिट होगी। Through the production of the same of goods and service, मतलब कि जो भी आप प्रोड्यूस कर रहे हो, अर्न कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो बिजनेस में, बाइंग एंड सेलिंग कर रहे हो, तो आपकी ऑब्जेक्टिव हमेशा एक क्लियर होनी चाहिए कि मुझे प्रॉफिट कमानी है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, प्रॉफिट आप कमाओगे तो आपसे को फ़ायदा क्या होगा? फ़ायदा होगा कि आप सर्वाइव कर पाओगे मार्केट में ज़्यादा, और आपकी जो मार्केट रहेगी वो भी बढ़ेगी। मतलब कि अगर आपकी एक शॉप है, एक छोटी सी शॉप आपने खोली और आपकी इनकम बहुत ज़्यादा हो रही है, तो अब उसके बाद क्या सोचोगे कि मैं अपनी शॉप को थोड़ा सा और बड़ा कर लूँ, ग्रोथ हो जाएगा आपके। तो आपने यहाँ से यहाँ तक बढ़ा तो क्या इसको हम लोग बोलेंगे? ग्रोथ। हमारी बिजनेस की क्या हुई? ग्रोथ हो गई। तो प्रॉफिट बोलता है अगर आप प्रॉफिट कमाओगे, अगर प्रॉफिट मोटिव से चलोगे, तब ये तीनों काम होगी। सर्वाइव भी आप मार्केट में एडजस्ट कर पाओगे, सर्वाइव कर पाओगे, ग्रोथ कर पाओगे और अपने बिजनेस को एक्सपेंड कर पाओगे। ये सब है प्रॉफिट मोटिव का फ़ायदा है बिजनेस में। तो कभी भी बिजनेस खोलनी चाहिए तो हमेशा प्रॉफिट सोच के ही खोलनी चाहिए। अब लास्ट जो कैरेक्टरिस्टिक्स हम लोग का है, not the last, it's a second last, risk. Risk क्या होती है? रिस्क हम मैंने जैसे बोला जब प्रॉफिट है तो रिस्क भी होगा, प्रॉफिट रिस्क के बिना होगा ही नहीं। आप जब भी किसी चीज़ में इन्वेस्ट कर रहे हो, सपोज that आप किसी में इन्वेस्ट कर रहे हो, पैसा लगा रहे हो, अगर आप किसी चीज़ में पैसा लगा रहे हो तो आप ये भी सोचते हो कि मैं पैसा लगाऊंगा तो मुझे तो इतनी तो 50% तो मुझे एक्स्ट्रा पैसा इनकम मेरी आएगी आएगी, प्लस ये भी सर कहीं मेरा पैसा डूब ना जाए। आप ये दो चीज़ सोचकर किसी चीज़ में इन्वेस्ट करते हो। अगर कोई आप ज़मीन ले रहे हो तो ज़मीन लेने से पहले आप क्या सोचते हो, ये ज़मीन मैं ले रहा हूँ तो इसमें तो मेरी एक इनकम अच्छी खासी है, बट ये भी तो देखना पड़ेगा कि कहीं इस ज़मीन कोई और तो नहीं सेम रजिस्टर्ड के, क्योंकि ये भी होते हैं ना कि एक ज़मीन पे दो दो रजिस्ट्रेशन हो जाता है। अब वो रिस्क भी लेके चलते हो तो अब उसके लिए चेक करते हो। तो इसीलिए कभी भी आप कुछ भी करने जाते हो, इन्वेस्टमेंट में कहीं पैसा लगाते हो तो हमेशा एक रिस्क रहता है कि कहीं पे मैं मतलब वहाँ पे मैं पैसा लगा रहा हूँ, क्या वो मेरा सही है या नहीं, मतलब कि मैं कहीं मेरा पैसा डूबेगा तो नहीं, ये आप सोच के चलते हो। तो रिस्क हमेशा एक बिजनेस में जुड़ा हुआ रहता है, जैसे प्रॉफिट बिजनेस में जुड़ा रहता है वैसे रिस्क भी बिजनेस में जुड़ा हुआ रहता है। तो ये बोलता है क्या, ये बोलता है कि इफेक्ट ऑफ अनसर्टेनिटी, मतलब अचानक से रिस्क का कोई ये नहीं इन्वॉल्वमेंट नहीं है कि आप पूरा सोच के चल रहे हो कि ये काम करूंगा तो पक्का 110% होगा, रिस्क होगा ही होगा, नहीं, वो अनसर्टेन, वो कभी भी हो सकता है, आपको खुद को पता नहीं होगा। क्या बोलते हैं इस risk is an associated with every business, मतलब कि जो रिस्क है वो सिर्फ आप ही के साथ नहीं, जितने भी बिजनेसमैन है, जितने भी बिजनेस हमने खोले, सबके साथ रिस्क है। और तो रिस्क दो टाइप के होते हैं, एक होता है इंश्योरेबल रिस्क और एक होता है नॉन इंश्योरेबल रिस्क। वो होते क्या है, इंश्योरेबल रिस्क और नॉन इंश्योरेबल रिस्क। देखो इंश्योरेबल का मतलब ये पता है आपको है कि होता क्या, इंश्योरेबल का मतलब क्या, जिस चीज़ की श्योरिटी होती है। आप जब इंश्योरेंस कराते हो लाइफ इंश्योरेंस, तो आप करवाते हो कि हाँ मैं कम से कम 40 साल तक तो जिंदा रह जाऊंगी, चलो 40 साल का इंश्योरेंस करवा लेते हैं, उसके बाद मुझे पैसा भी अच्छा खासा मिलेगा, तो आपको एक श्योरिटी है हाँ मैं 40 साल तक जिंदा रह पाऊंगा, ठीक है। बट ये भी पॉसिबिलिटी भी होती है कि हाँ क्या पता कि बीच में कुछ हो जाए, तो यही होता है इंश्योरेबल, वो कुछ आपको इंश्योर रहेंगे आप। रिस्क कैसे इंश्योर रहेंगे हम? आप जानते हो कि अगर एक मैं शॉप खोल रहा हूँ, शॉप में मैं फायर का, अगर मेरे कभी भी मेरे फायर दुकान में आग लग सकती है तो आप फायर इंश्योरेंस करवा लोगे, ठीक है। <clears throat> और भी जितने डैमेजेस होती हैं, जो डैमेजेस होती है उन सब का प्रिडिक्शन कर सकते हो, सोच सकते हो कि हाँ ये सब घटना घट सकती है मेरे साथ। गाड़ी का सब इंश्योरेंस कराते हैं ना, क्या वो सोच के चलते हैं कि मेरा कल एक्सीडेंट होने वाला है? नहीं, तो भी वो गाड़ी का इंश्योरेंस करवाते हैं कि इन फ्यूचर में भी एक्सीडेंट हो सकता है, तो उसके लिए वो इंश्योरेंस करवा लेते हैं कि चलो कभी भी अगर होगा तो उसके बदले में मुझे इंश्योरेंस कंपनी से पैसा मिलेगा। तो वही चीज़ है कि जिसको हम लोग थोड़ा सा सोच के चलते हैं फ्यूचर का, हाँ मे भी हो सकता है। तो ये होता है इंश्योरेबल रिस्क। बिजनेस में भी जिस रिस्क को हम लोग सोच के चलते हैं ये डैमेजेस हो सकती है, उस डैमेज को रिड्यूस करने के लिए हम लोग किस रिस्क का मदद लेते हैं, इंश्योरेबल रिस्क। इंश्योरेंस कंपनी से इस चीज़ का इंश्योरेंस करवा लेते हैं। नॉन इंश्योरेबल रिस्क क्या होता है, जिस रिस्क के बारे में हमें खुद नहीं पता होता है, सपोज that आ गई अर्थक्वेक, अर्थक्वेक आई तो क्या आपको पता चला कि आज कल अर्थक्वेक आने वाला? अर्थक्वेक का कोई प्रिडिक्शन है ही नहीं। सडनली अर्थक्वेक आया, पता चला कि अगल बगल की दुकान नहीं धसी पर आपकी दुकान धस गई। ये क्या है? नॉन इंश्योरेबल है। हमें नहीं पता था कि ऐसा रिस्क हमारे साथ हो सकती है, पर हमारी बिजनेस तो ठप हो गई, बिल्डिंग गिर गई। अब बिल्डिंग बनाने में टाइम, वो एक टाइप की रिस्क होती है जिसको हम लोग प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, सोच कर नहीं चल सकते हैं, और इसी को नॉन इंश्योरेबल रिस्क कहते हैं। So the last heading is creative and dynamic. Creative का मतलब क्या होता है? जो एक इंसान मतलब ह्यूमन बीइंग खुद से क्रिएट करता है, और डायनामिक का मतलब क्या होता है? जो टाइम के साथ, इन्वायरमेंट के साथ चेंज होता है, उसी को क्रिएटिव एंड डायनामिक कहा जाता है। और बिजनेस में इन दोनों का रोल क्या है? बिजनेस में इन दोनों का रोल बहुत बड़ा है। जैसे कि मार्केट चलती है तो डायनामिक के बेसिस पे चलती है। कैसे चलती है? जैसे कि आप देख सकते हो अभी किस चीज़ का ज़माना चल रहा है, एंड्रॉयड फ़ोन का ज़माना चल रहा है। अभी सभी के पास क्या होगा, एंड्रॉयड फ़ोन होगा, है ना। अब बट वही अगर हम लोग 10 साल पीछे चले जाए, ज़्यादा नहीं 10 साल, सबके पास कैसा फ़ोन था? कीपैड फ़ोन था, कीपैड फ़ोन था, ठीक है, कैसा कीपैड फ़ोन था। तो ये जो 10 साल का, 10 इयर्स अगो, ये जो 10 साल का ड्यूरेशन में जो चेंजेस हो, जो क्रिएटिव हुए हैं, मतलब ये कीपैड से एंड्रॉयड में चेंज हुआ, वो क्या है? क्रिएटिव है। और इतने साल में, इतने टाइम में, टाइम टू टाइम चेंज होते गए। कभी छोटा कीपैड था, फिर बड़ा कीपैड आया, फिर उससे बड़ा कीपैड आया, फिर की हट गया, स्क्रीन ही बचा। तो ये क्या है? डायनामिक है। समय के साथ सब चेंज हो गया। तो जो समय के साथ चेंज होता है, हम लोग भी डायनामिक है। अभी कुछ और है, 10 साल बाद कुछ और अपना लाइफस्टाइल कर लेंगे या फिर अपने फैशन में चेंजेस कर लेंगे। तो ये डायनामिक चलते रहता है बिजनेस में। तो बिजनेस हमेशा किसको सोच के चलता है? मार्केट को देखकर चलता है कि मार्केट में क्या क्या चेंजेस आ रही है, उनके अकॉर्डिंग वो
सर ये जो पढ़ा रहे हैं सीरीज है।
बिजनेस करता है। और क्या होता है? It's mean a bring a fresh and new inventive way, मतलब वही होता है जो हम लोग न्यू एंड इन्वेंटिव वे लेते हैं, लेकिन नया नया। Business should be always come out with a new product and satisfying with the needs of the customer. मतलब कि बिजनेस मार्केट में वही चीज़ आता है जो कंज्यूमर को सेटिस्फाई हो। अगर आपको एंड्रॉयड फ़ोन सेटिस्फाई है तो वो एंड्रॉयड फ़ोन ही लाएगा। आप धीरे धीरे उससे और भी नए नए वर्जन आते रहे, डेवलप करते रहेगा फ्यूचर में हमेशा। तो ये जो हेडिंग हमारी है क्रिएटिव एंड डायनामिक, ये ख़त्म होती है। एंड अब नेक्स्ट हेडिंग नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको अच्छी लगी हो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा अगर अच्छी लगी हो तो, and thank you for that.